Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ NCERT के चैप्टर नंबर वन की एक्सरसाइज 1.1 का फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे कहा गया है यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज फाइंड। देखिए यहाँ पर हमें अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टी यूज करनी है, यानी जो प्रॉपर्टी इस्तेमाल की जा सकती है उसको यूज करना है और हमें जो गिवन क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करना है। तो फर्स्ट पार्ट में देखिए हमें दिया गया students minus two upon three into यानी कि multiply by three upon five plus five upon two minus three upon five multiply by one upon six. ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा, पहले तो हमने इस क्वेश्चन को एज इट इज उतार लिया जब हमने इसका सोल्यूशन स्टार्ट किया। अब आप देखिए यहाँ पर टर्म्स कितने हैं, यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं टर्म्स, ये पार्ट्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ये तो एक टर्म हुआ। ठीक है, उसके बाद प्लस फाइव अपॉन टू है, ये दूसरा टर्म हुआ, और तीसरा टर्म ये है। देखिए ये दोनों मल्टीप्लीकेशन में है तो ये एक ही टर्म कहलाएँगे, एक टर्म, ये दूसरा टर्म और ये तीसरा टर्म। अब फर्स्ट टर्म में और लास्ट टर्म में देखिए इसमें भी थ्री अपॉन फाइव है, यहाँ पर भी थ्री अपॉन फाइव है। अगर हम इस पूरे टर्म को और इस पूरे टर्म को एक साथ रख देते हैं तो इनमें से थ्री अपॉन फाइव कॉमन लिया जा सकता है क्योंकि वो दोनों में है। तो सबसे पहले हम इस टर्म को और इस टर्म को एक साथ रखेंगे। देखिए minus two upon three as it is, multiply का साइन भी एज इट इज आया, थ्री अपॉन फाइव भी एज इट इज आ गया। अब ये माइनस थ्री अपॉन फाइव हमने यहां रखा, multiply by one upon six इसके साथ ही है, और ये जो प्लस फाइव अपॉन टू था ये हमने बाद में रखा। तो यहाँ कौन सी प्रॉपर्टी इस्तेमाल की हमने students, commutative property. Commutative property अगर आपको याद हो, हमने आपको बेसिक वीडियोस में उसके बारे में एक्सप्लेन किया था कि अगर टू प्लस थ्री लिखा हुआ है तो आप इसको अगर थ्री प्लस टू भी लिखे तो आंसर पे फर्क नहीं पड़ता। टू प्लस थ्री भी फाइव होता है और थ्री प्लस टू का आंसर भी क्या होता है, फाइव ही होता है। तो जब आप डिजिट्स के प्लेस को चेंज कर देते हैं, टू प्लस थ्री था, थ्री प्लस टू कर दिया तो आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां हमने क्या किया, प्लस फाइव बाय टू को इधर ले आए और ये वाला जो पार्ट था, ये जो टर्म था minus three upon five into one by six उसको पहले रख दिया। तो यहाँ प्रॉपर्टी यूज हुई कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब देखिए ये यहां से लेकर यहां तक ये एक टर्म है और यहां से लेकर यहां तक ये दूसरा टर्म है। ठीक है, दो टर्म्स के बीच में प्लस या माइनस का साइन होता है स्टूडेंट्स, याद रखिएगा। मल्टीप्लाई से टर्म नहीं बनते, ये एक ही टर्म कहलाएगा, ये दो टर्म नहीं है, ये दोनों मिलकर एक टर्म बना रहे हैं, माइनस ये अगला टर्म आ गया। अब देखिए इसमें और इसमें क्या क्या कॉमन है, इसमें भी माइनस है, इसमें भी माइनस है। सबसे पहले हमने माइनस कॉमन ले लिया, यहां पर माइनस कॉमन आया, अब थ्री अपॉन फाइव इसमें भी है, थ्री अपॉन फाइव इसमें भी है, ये भी कॉमन ले लिया। अब देखिए, अब ब्रैकेट ओपन करते हैं, जब कॉमन ले लिया तो फिर ब्रैकेट लगाना है। अब इस वाले टर्म से क्या बचा, माइनस तो बाहर आ गया। जब माइनस में से माइनस कॉमन ले लेते हैं तो वो टर्म पॉजिटिव हो जाता है, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। थ्री अपॉन फाइव भी बाहर आ चुका है, ये तो यहाँ से खत्म हो गया, बचा क्या, टू अपॉन थ्री, ये यहाँ रह गया। अब इधर भी देखिए माइनस में से माइनस कॉमन आ गया तो यहाँ से भी प्लस बचा, थ्री अपॉन फाइव भी बाहर आ चुका है, ये भी यहाँ से खत्म हो गया, बचा क्या, वन अपॉन सिक्स, वो यहाँ आ गया, ब्रैकेट क्लोज, प्लस ये बचा था फाइव अपॉन टू, वो एज इट इज आ गया। अब देखिए यहाँ पर फिर से प्रॉपर्टी यूज होगी, यहाँ पर प्रॉपर्टी यूज होगी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन वाली। हमने आपको बताया था बेसिक वीडियो में, जब ब्रैकेट के बाहर एक नंबर हो जो मल्टीप्लाई हो रहा होता है ब्रैकेट की वैल्यू से, तो यहाँ पर आप देखिए पॉजिटिव साइन है और यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन होता है, ये ब्रैकेट और इस थ्री अपॉइंट फाइव के बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन आइडेंटिटी यहाँ पर यूज हो रही है, distributive of multiplication over addition, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिखा, यहाँ मेंशन किया कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज हो रही है, क्यों? क्योंकि ये वाला जो नंबर है ये इस ब्रैकेट की दोनों वैल्यू से मल्टीप्लाई होता है, ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होता है और ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होता है। प्रॉपर्टीज के लिए स्टूडेंट्स हम आपको सजेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारी बेसिक वीडियोस इस एक्सरसाइज की नहीं देखी है तो उसे जरूर देखिए, उससे आपको इन क्वेश्चंस को करना और इजी हो जाएगा। तो यहाँ पर ये नंबर इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज की जाएगी। अब देखिए minus three upon five as it is, तो यहाँ पर हम यहाँ से एलसीएम ले लेते हैं, हम इस पार्ट को सोल्व कर देते हैं जो ब्रैकेट में है। सिक्स और थ्री का एलसीएम सिक्स आया, सिक्स को इसके डिनोमिनेटर थ्री से डिवाइड कीजिए, बचा two, two to the four, plus का sign as it is, six को सिक्स से डिवाइड कीजिए वन, वन इंटू वन ये वन आ गया, plus five upon two as it is. अब यहाँ पर देखिए minus three upon five as it is है, फोर प्लस वन क्या हो गया फाइव, अपॉन में सिक्स एज इट इज, और इन दोनों के बीच में यहाँ पर कौन सा साइन है, मल्टीप्लाई का साइन, तो ये मल्टीप्लाई का साइन आ गया, plus five upon two as it is. अब देखिए यहाँ पर कैलकुलेशन अगर आप देखें तो फाइव से फाइव कट जाएगा, फाइव वन द फाइव, और देखिए थ्री वन द थ्री और थ्री टू द सिक्स, तो सिक्स को किसने काटा, थ्री ने काट दिया। अब यहाँ पर माइनस है और यहाँ पर मल्टीप्लाई के बाद ये पॉजिटिव है, तो माइनस और प्लस ये मल्टीप्लाई होंगे, तो देखिए वन इंटू वन वन और माइनस एज इट इज, ठीक है। तो यहाँ से आया माइनस ये वाला one as it is, upon में क्या बचा था टू, इधर से तो माइनस वन अपॉन टू बचा, plus five upon two as it is. अब इन दोनों में एलसीएम लेंगे स्टूडेंट्स, टू और टू का एलसीएम टू ही आएगा, टू को इस टू से डिवाइड कीजिए वन, वन को ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई कीजिए वन, साइन कौन सा है माइनस का, वो एज इट इज साथ में आ गया, प्लस का साइन एज इट इज, टू को टू से डिवाइड कीजिए one, one into five five, अब फाइव में से वन माइनस करेंगे तो फोर बचेगा, अपॉन में टू है। अब इस फोर को टू से डिवाइड कीजिए, two one the two, two two the four, final answer क्या बचा टू बचा। इसका मतलब स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में हमने कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज करें और जब हमने इसको सोल्व किया तो हमारा आंसर आया टू। अब हम इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट करेंगे। तो सेकंड पार्ट में स्टूडेंट्स हमें गिवन है two upon five multiply by minus three upon seven minus one upon six multiply by three upon two plus one upon fourteen multiply by two upon five. तो पहले तो हमने सॉल्यूशन में ये वाला पूरा क्वेश्चन एज इट इज उतार लिया। अब यहाँ पर हम यूज करेंगे पहले कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। देखिए कैसे यहाँ पर टर्म्स कितने हैं, पहले तो ये चेक करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स ये दोनों पार्ट्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ये एक टर्म है, फिर माइनस लगा, यहाँ पर ये माइनस का साइन है। अब ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ये दूसरा टर्म है, ठीक है, एक टर्म फिर ये दूसरा टर्म, फिर पॉजिटिव साइन आया यानी अब तीसरा टर्म आएगा। ये दोनों भी मल्टीप्लाई में है तो ये मिलकर एक टर्म बनाते हैं, यानी ये थर्ड टर्म है। देखिए मल्टीप्लाई होकर ये भी एक टर्म बनाएँगे, ये भी एक टर्म बनाएँगे और ये भी एक टर्म बनाएँगे, तो एक, दो और तीन टर्म्स इसमें है। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि हम किन पार्ट्स को साथ में रख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स पहले पार्ट, पहले टर्म को देखिए, इसमें टू अपॉन फाइव है, टू अपॉन फाइव, और थर्ड टर्म को देखिए यहाँ पर भी टू अपॉन फाइव है, तो हम इनको एक साथ रखेंगे। देखिए टू अपॉन फाइव ये यहाँ पर एज इट इज, मल्टीप्लाई का साइन था वो भी यहाँ पर आ गया, माइनस थ्री अपॉन सेवन ये साथ में आ गया, ये एक टर्म लिखा। अब हम इस वाले टर्म को यहाँ आगे ले आएँगे, ठीक है, one upon fourteen multiply by two upon five, बचा क्या ये वाला term, minus one upon six into three upon two, इसको हमने बाद में रख दिया। तो यहाँ हमने इन डिजिट्स को क्या किया, इंटरचेंज किया। जब ये वैल्यू इस तरीके से चेंज की जाती है, जैसे इस पार्ट को उठाकर इधर ले आए और इस पार्ट को उठाकर इधर ले आए, इससे हम कहते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। इससे हमारे आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम ही रहता है। अब देखिए यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का इस्तेमाल होगा, कैसे, इन दोनों पार्ट्स में देखिए क्या कॉमन आ रहा है, टू अपॉन फाइव, ये टू अपॉन फाइव हमने कॉमन ले लिया। इस टर्म में देखिए टू अपॉन फाइव तो यहाँ कॉमन आ गया, बचा क्या ये वाला part minus three upon seven, ये positive sign as it is. यहाँ इस टर्म से टू अपॉन फाइव तो यहाँ कॉमन आ गया, बचा क्या ये one upon fourteen minus one upon six into three upon two as it is है। अब देखिए इसको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्यों कहा गया है, क्योंकि ये वाला जो नंबर है ये मल्टीप्लाई हो रहा है minus three upon seven one plus one upon fourteen से। जब ब्रैकेट के बाहर का नंबर अंदर के दोनों पार्ट्स के साथ इस तरीके से मल्टीप्लाई हो तो इसको हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम इसको सोल्व करते हैं आगे। Two upon five as it is, पहले हम इस ब्रैकेट वाली वैल्यू को सोल्व कर लेते हैं। सेवन और फोर्टीन का एलसीएम फोर्टीन आया, फोर्टीन को सेवन से डिवाइड कीजिए बचा टू, टू को थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए सिक्स, माइनस का साइन था वो साथ में आ गया, प्लस का साइन ये एज इट इज, फोर्टीन को फोर्टीन से डिवाइड कीजिए वन, वन इंटू ये वाला वन करेंगे तो वन ही आएगा, माइनस माइनस के बाद अब इस पार्ट को सोल्व करते हैं। देखिए थ्री वन दा थ्री, थ्री टू दा सिक्स, यानी सिक्स को थ्री ने डिवाइड कर दिया। अब डिनोमिनेटर में देखिए क्या बचा, टू और टू, और ये बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, टू टू दा ये फोर, और न्यूमरेटर में वन इंटू वन यानी कि वन, और देखिए ये माइनस वन अपॉन सिक्स है, मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री अपॉन टू से, माइनस और प्लस मल्टीप्लाई होते हैं तो आंसर माइनस में ही रहता है। तो यहां पर आया माइनस वन अपॉन फोर। अब इसके बाद देखते हैं ये two upon five as it is multiply by minus six plus one, ये टर्म माइनस है ये प्लस है, सिक्स में से वन माइनस करेंगे फाइव बचेगा, बड़े का साइन आएगा minus five upon fourteen, two upon five into minus five upon fourteen minus ये वाला one upon four as it is. अब देखिए यहां पर अगर हम सॉल्यूशन आगे करते हैं तो ये बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, ये टू है और ये फोर्टीन है, तो ये फोर्टीन टू से कटेगा, टू वन दा टू, टू सेवन दा फोर्टीन, ठीक है, यहां पर ये फोर्टीन कट गया टू से और फाइव से फाइव कट गया, फाइव वन दा फाइव। अब ऊपर क्या बचा वन और इधर भी वन, ये प्लस का है ये माइनस का है, प्लस माइनस मल्टीप्लाई होंगे तो माइनस आ गया, ठीक है, और वन इंटू वन हुआ न्यूमरेटर में तो न्यूमरेटर में तो वन आ गया, यहां डिनोमिनेटर में क्या बचा था सिर्फ वन, और यहां क्या बचा था seven, seven into one seven, देखिए one into one one, seven into one seven, और प्लस इंटू माइनस करेंगे तो माइनस, तो माइनस वन अपॉन सेवन तो यहां से आ गया, माइनस वन अपॉन फोर ये एज इट इज। अब सेवन और फोर का एलसीएम लेते हैं स्टूडेंट्स, सेवन और फोर का एलसीएम है ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को इस सेवन से डिवाइड कीजिए बचा फोर, फोर इंटू वन करेंगे तो आएगा फोर, और साथ में ये माइनस का साइन है तो ये आ गया माइनस फोर, बीच में कौन सा साइन है माइनस, वो एज इट इज यहां पर आ गया। ट्वेंटी एट को फोर से डिवाइड कीजिए बचता है सेवन, सेवन इंटू वन कीजिए सेवन, तो यहां पर आया माइनस फोर माइनस सेवन। देखिए दोनों ही टर्म माइनस के हैं तो माइनस माइनस प्लस हो जाते हैं, तो फोर प्लस सेवन इलेवन, और साइन माइनस का ही रहता है, अपॉन में ट्वेंटी एट आया। तो हमारा जो फाइनल आंसर है आप उसको ऐसे भी लिख सकते हैं minus eleven upon twenty eight. और जब सिर्फ एक माइनस का साइन हो, दोनों जगह तो माइनस नहीं है, एक ही जगह माइनस हो तो आप वो माइनस इस तरीके से बीच में भी लगा सकते हैं। माइनस आप इस इलेवन के साथ भी रख सकते हैं और ये माइनस आप इस तरीके से बीच में भी लगा सकते हैं, लेकिन कोशिश हमेशा कीजिए कि आपका माइनस कभी डिनोमिनेटर में ना लगे, या तो बीच में रखिए या न्यूमरेटर के साथ रखें। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.